हेलो दोस्तों, welcome back to another episode of Technojoy Logy. So guys, OnePlus अपना जो 40Y1 TV है बहुत ही जल्दी दोस्तों इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और ये जो टीवी होने वाला है दोस्तों, यहाँ पे 64 बीट का बहुत ही पावरफुल आपको एक चिपसेट के साथ देखने के लिए मिलेगा। तो 24 मई को दोपहर 12 बजे इस वाले टीवी को लॉन्च किया जाएगा दोस्तों OnePlus की तरफ से। और लॉन्च होने से पहले दोस्तों सारे कंफर्म डिटेल्स मेरे पास आ चुके हैं, जो कि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरा यहाँ पे डिटेल्स में बताने वाला हूँ। वैसे वीडियो शुरुआत करने से पहले यार चैनल में अगर आप लोग पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लो, क्योंकि ऐसे लेटेस्ट एपिसोड आपको बाद में भी बहुत ही सारे देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ वो जो बेल बटन है उसको भी दबा के रखो। So guys, let's begin. So guys, OnePlus का जो Y series के टीवीज है इंडिया में दोस्तों ऑलरेडी पहले ही लॉन्च हो जा चुके हैं। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला जो टीवी था OnePlus का Y series का वो था 32Y1 नाम से। सेकंड टीवी था दोस्तों 43Y1 नाम से। अब इन दोनों टीवीज के बीच में OnePlus इस वाले टीवी को घुसाने वाला है बहुत ही जल्दी, जो कि 24 मई को दोस्तों लॉन्च होने वाला है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। और वो था दोस्तों 32 इंच का, ये था 43 इंच का। अब ये जो आ रहा है ये 40 इंच का टीवी होने वाला है दोस्तों OnePlus की तरफ से। तो डिटेल्स में जाने से पहले बता दूं, ये वाला जो टीवी है बहुत ही तगड़ा टीवी रहने वाला है। जैसे कि आपने सुन लिया, 64 बीट का पावरफुल चिपसेट आपको इस वाले टीवी में देखने के लिए मिल जाएगा। खैर इस वाले बात को आगे जाके और भी ज्यादा डिटेल्स में बात करके बताएंगे। अब यहाँ पे अगर डिस्प्ले के बारे में बात की जाए, अगर आप लोग डिस्प्ले को देखोगे इस वाले टीवी का, तो OnePlus ने यहाँ पे टीज करके हमें बता दिया, यहाँ पे आपको फुल HD plus का डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि 40 इंच का रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको 93% कवरेज देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि बेजिल लेस डिजाइनिंग के साथ आने वाला है दोस्तों। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा है सुनने में यार, बहुत ही बेजिल लेस मिलेगा, मतलब कोई भी आपको यहाँ पे टीवी का स्क्रीन के बाहर में कोई भी आपको बेजिल देखने के लिए नहीं मिलेगा। बहुत ही नैरो बेजिल्स आपको इस वाले टीवी के अंदर देखने के लिए मिलने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वाले टीवी के स्क्रीन के अंदर DCI P3 gamma engine picture enhancer देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा इंजन है और आपके पिक्चर क्वालिटी को बहुत ही अच्छी तरीके से उभर के लाएगा। ऑल्सो दोस्तों इस वाले टीवी के अंदर आपको क्रोमा कास्ट का बिल्ट इन सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको गूगल का एक्सेस देखने के लिए मिल जाएगा, एलेक्सा बिल्ट इन रहेगा और साथ ही साथ यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर का एक्सेस भी आपको इस वाले टीवी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर का सपोर्ट होने के नाते यहाँ पे आप कुछ ऐप्स यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो इस वाले टीवी के अंदर। और एंड्रॉइड टीवी है दोस्तों, यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 9 पाई का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है तगड़ा देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ कुछ प्री लोडेड ऐप्स भी आपको इस वाले टीवी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। Netflix, Amazon Prime Video, YouTube, ऐसे कुछ प्री लोडेड ऐप्स आपको इस वाले टीवी में देखने के लिए मिलेंगे।
दोस्तों यहाँ पे एक चमक आपको इस वाले टीवी के अंदर और भी देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे ये जो टीवी आएगा ये इंटीग्रेटेड कंटेंट कैलेंडर सर्विसिंग के साथ देखने के लिए मिल जाएगा। आप जब भी दोस्तों कोई टीवी में शोज देखोगे और टीवी में अगर आप शोज देखना चाहते हो तो इस वाले टीवी के अंदर इस वाला जो कैलेंडर का सर्विस है तो ये क्या करेगा बेसिकली दोस्तों आपका जो भी टीवी शो या फिर मूवी स्टार्ट होगा उससे पहले दोस्तों ये जो सर्विस है आपको रिमाइंडर देना स्टार्ट कर देगा। तब आप रिमाइंडर सुनने के बाद इस वाले टीवी का जो शो है उसको आके ज्वाइन कर सकते हो। तो यह है इंटीग्रेटेड कंटेंट कैलेंडर नाम का सर्विस जो कि दोस्तों आपको इनबिल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। ऑल्सो यहाँ पे वाईफाई का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट है, साथ ही साथ इनबिल्ट आपको दोस्तों 20 वाट का दो स्पीकर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट इस वाले स्पीकर्स के अंदर दिया गया है। ऑलवेज दोस्तों OnePlus के जो स्पीकर्स आते हैं क्वालिटी के स्पीकर्स है और जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही तगड़े निकल के आते हैं। ऑल्सो इस वाले टीवी के अंदर आपको ethernet port, HDMI ports, AV in port और 1 डिजिटल ऑडियो आउटपुट पोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको 2 HDMI ports देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आप लोग गौर से देखो इस वाले टीवी के अंदर आपको 2 USB port भी देखने के लिए मिल जाएगा। सारे यहाँ पे कनेक्शंस अवेलेबल है दोस्तों जो कि बॉक्स के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगा और एक इनबिल्ट रिमोट भी आपको मिलेगा, एक एंड्रॉइड रिमोट भी आपको इस वाले टीवी के बॉक्स के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा दोस्तों। और अगर आप लोग प्राइस के बारे में बात करो दोस्तों तो आप पिछले वाले सीरीज को अगर गौर से देखो तो यहाँ पे जो 32 इंच का टीवी आता था दोस्तों वो आपको 16,000 रुपया में देखने के लिए मिलता था। जो 43 इंच का Y series का टीवी आता था वो आपको 27,000 रुपया में देखने के लिए मिलता था। और ओवरऑल दोस्तों अगर आप लोग गौर से देखो ये 40 इंच का टीवी होके आने वाला है। लगभग इंडियन प्राइसिंग में मेरे एक्सपेक्टेशन से ये वाला जो टीवी है दोस्तों 19,999 या फिर 18,999 में आपको इंडियन मार्केट में देखने के लिए मिल जाएगा। और जो प्रोसेसर है 64 बिट का है, I mean यहाँ पे मीडियाटेक का ही कोई आपको प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाएगा, गामा इंजिन टेक्नोलॉजी है। ओवरऑल दोस्तों टीवी का प्राइसिंग के हिसाब से मुझे इस वाले टीवी का जो स्पेक्स है बहुत ही अच्छा लगा। तो ये वाला जो स्मार्ट टीवी है 40Y1 नाम से आ रहा है दोस्तों 24 मई को दोपहर 12 बजे। और लॉन्च होने से पहले और भी डिटेल्स दोस्तों हमारे चैनल में आपको मिलते रहेंगे इस वाले टीवी के बारे में। आज का ये जो वीडियो था आपको कैसा लगा जरूर बताना नीचे कमेंट करके। इस टीवी के बारे में अगर कोई भी सवाल है आप दोस्तों नीचे कमेंट करके बता सकते हो। एनीवेज वीडियो अगर आपको कहीं पे भी पसंद आया वीडियो पे एक लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। चैनल में पहली बार आए चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब जरूर कर लो, साथ ही साथ वो जो बेल बटन है उसको भी दबा के रख दो दोस्तों। ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे जब भी हम लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें। सो गाइस चलिए आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए दोस्तों keep smiling, always stay connected with Technojoy Logy.